हेलो फ्रेंड्स मैं अकान शाह जीकिवेद अकान शाह मैं आपका स्वागत करती हूं फ्रेंड्स आज हम लिवसेंड पढ़ने वाले हैं सौरी फ्रेंड्स बहुत दिनों से मैं यह लानी पाई हूं और जिसके चलते हमारा यह भाग थोड़ा सा डेले हो गया है लिकिन हम मैं रेगुलर अल्टरनेट डेस पर यह वीडियो लाओंगी आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसके पहले हम भाग 10 पढ़ चुके हैं और अब इसके भाग 11 पढ़ने वाले हैं इसके पहले के भाग अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप लेलिस्ट में जाईएग आप लिवसेंट के 50,000 प्रश्न कर लेते हैं कोई भी वंडे एक्जाम आपका छूटेगा नहीं क्योंकि 100 आउट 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 तो किसी भी वंडे एक्जाम में कोई लाता नहीं है और 70-80 नंबर 70-70 नंबर लिवसेंट आपको दिलाता है प्लस 10 marks आपका current affairs रहता ह तो आप किसी भी एक्जाम को fight करने जा रहे हैं यह 50,000 प्रश्न को इसी तरह में लिखूंगी देखिया आपको कितने सदल तरीके से पूरी लूसेंट मैंने कर दी है तो इसी प्रिकार से आप करेंगे और अगर आपको लूसेंट के notes लेना है तो आप मुझे WhatsApp कर दीजेगा तो आप इसके notes ले सकते हैं मुझे से इसके कुछ update अभी रह गया है जैसे update तैयार होगा तो आपको notes मिलना start हो जाएगा आप किसी भी स्टेट की PCS की तैयारी कर रहे है तो भी आपके लिए बहुत महत्तपूर है जैसे कि आप अगर मैद्दपिदेश PSC की कर रहे है तो हम इससे में माद फ्रेंड्स डिस्क्रिप्सर में आपको लिंक मिलेगा WhatsApp और Telegram ग्रूप का तो उसको जोइन कर लिजेगा तो ताकि आपको सभी update मिलता रहे पहला गोशने लोथल किस नदी के किनारे है और कहां पर है तो लोथल भोगवा नदी के किनारे है और यह गुजरात में है एहमदावात में एहमदावत का गुजरात जगे वहाँ पर भोगवा नदी के किनारे लोथल है देखिए फ्रेंड्स इसको त्रिक दोरह भी आप याद कर सकते हैं लोथल और भोगवा को लोभ से याद रखिएगा लोश्यापका हो जाएगा लोथल और भासे हो में है उन्कीछ आलमगीरपूर किस नदी के किनारे है और अतर प्रदेश기도 आलमगीरपूर की खोत किस ने की ती supply सर्माणे рассказ उन्काव करूव आगम आलमगीरपोर उत्तापदेस की मेरट में हिंड़न नदी के ये किनारे हैं 1958 में यगदत्य सर्मा ने इसकी खोज की थी नेक्स्ट है सुथ कांगेडोर किस नदी के किनारे है सुथ कांगेडोर दास्क नदी के किनारे है और ये पाक के पकिस्तान के मकरान जिले में आता ह सुत कांगेडोर किस नदी के किनारे है दासक नदी के किनारे है और यह पाकिस्तान के मकरान में आता है नेक्स्ट है सुत कांगेडोर की खोज किस ने की थी सुत कांगेडोर की खोज औरेंज स्टाइल ने की थी औरेंज स्टाइल ने सुत कांगेडोर की खोज की थी नेक्स्ट है बनमाली किस नदी के किनारे है बनमाली रंगोई नदी के किनारे है और ये हर्याणा के हिसार जिले में बनमाली कहा है बनमाली रंगोई नदी के किनारे है हर्याणा के हिसार जिले में नेस्टित धौला वीरा कहां पर है? इसकी खोच किसने की, धौला वीरा गुजरात का गच्छ छिला है, गच्छ आपको बताओं कहां परता है। हीए हमारा अंपि है ये वाला इस्सा cherry काट्छ कैलाथ है दो खाड़ी ओखाड़ी जो रहता है यहार पर आपका गच्छ जिला और रविंद्ध सिंग विस्ट न इसकी घुंद eldest ने किफी दोलाविरा की खोछ किसंने की तो रविंद सिंग विस्ट न कीथी कहां पे हैं गुजरात के कर्च जिले में अब हम पढ़ते हैं वैदिक सब्बिता के बारे में 269 कोश्चन है हमारा वैदिक काल का भीवाजन कितने भागों में किया गया है रिग वैदिक काल और उत्तरवैदिक काल कब से कब दो भागों में रिगवेदिक काल, उत्तरवेदिक काल, रिगवेदिक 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 काल, मैक्स मूलर ने आर्यों का मूल निवास इस्थान कहां बताया मध्य एशिया बताया आर्यों द्वारा निर्मे सब्विता कौन सी है आर्यों द्वारा निर्मे सब्विता है वैदिक सब्विता आर्यो की सब्यता किस प्रकार की थी? आर्यो की सब्यता किस प्रकार की थी? ग्रामीन सब्यता थी आर्यो की भासा कैसी थी? आर्यो की भासा संस्कृत थी? आर्यो की भासा कैसी थी? संस्कृत और रास्ट गाओं का मुखिया क्या कहलाता था गाओं का मुखिया ग्रामिनी कहलाता था ग्रामिनी कहलाता था विश का प्रदान कौन होता था विश्पती होता था जन के सासक क्या कहलाते थे जन के सासक कहलाते थे राजन रतनी किसे कहते थे रतनी कहते थे सूत रतकार कमादी नामक अधिकारी जो है वो रतनी कहलाते थे पुरप कौन होते थे पुरप दुरप पती होते थे पुरप कौन होते थे दुरप पती होते थे इसपस कौन होते हैं, इसपस गुप्त चर होते हैं, बाजपती कौन होता है, गोचर भूमी का अधिकारी होता है, उग्र कौन होते थे, उग्र अपरादियों को पकड़ने का कारे करता था, उग्र कौन होता था, उग्र अफ्रादियों को फकरने का कारे करता था, राजा को सलाह देने वाली संस्था कौन सी थी, सवा और समीती, सवा और समीती राजा को सलाह देने वाली संस्था थी, नेक्स्ट ए 275 कोश्चन सामाने जंता का दिखिए जो सवा और समीती थी जो राजा को सला देती थी उनमें से प्रतिनेदिद्व करती थी अलग अलग लोगों का जो सभा होती थी वो स्रेष्ट लोगों का प्रतिने दित्व करती थी और जो समीती होती थी वो सामाने जनता का प्रतिने दित्व करती थी मतलब जो बड़े बड़े लोग होंगे बड़े अधिकारी टाइप लोग होंगे उनका जो पति ने दित्व करेगी वो कौन से समीति करेगी सभा करेगी और सामान जंता का जो पति ने दित्व करती थे उसको मेली समीति ही बोलते थे समीती का अद्यक्ष क्या कहलाता था इसान कहलाता था समीती के अद्यक्ष को हम क्या कहते थे समीती के अद्यक्ष को इसान बोलते थे युद्व में कभीली का नेतत्व कौन करता था युद्व में जब कभीला जो बन जाता था 10 से 15 लोगों का सम्हू बन जाता यह से जादा लोगों का तो उसका एक नेतत्व करता होता था जो बताता था क्या करना है तो वो नेतत्व करता था राजा युद्ध में कविले का नेतत्व राजा ही करता था वैदिक सब्विता की बात कर रहे गविष्टी सब्द का प्रियोग किस के लिए करते थे गविष्टी सब्द का प्रियोग करता था युद्ध पहले जो युद तो गविष्टी का अर्थ होता था गायों की खोज गविष्टी सब्द का प्रियोग किस लिए होता था युद्ध की लिए होता था और गविष्टी का अर्थ क्या होता था गायों की खोज नेक्स्ट दसरा युगत का वर्नर रिगवेद के किस मंदल में है तो दसरा युगत का वर्नर रिगवेद के साथवे मंदल में है है बहुत important question है कि 10 गयुक्त कि किस मंदल में है साथवे मंदल में इतने 10 मंदल है तो सातवे मंदल में 10 गयात्री मंत्र हुआ पुरुषूक्त हुआ यह मंडल में यह आपको याद रखना है और इसके अलावा जो भी प्रेस्ट बनता है मैं करा यह देती हूं आप चैनल चीज़े कर लेंगे और हमारे वंडे की जितनी भी इंपोर्टेंट बूलते हैं कि यह सबसे मैद पर वैसे तो कोई एक पुख हम बहुत अच्छे से कर लेते हैं तो हमारा बहुत सार अबाट कवर हो जाता है तो इसके लिए आपके लिए मैं उनस अब बुक को कवर करवा दूँगी वस आप चैनल से जोड़े रहेगा और टेलिग्राम की लिंक और वाटसप गूरूप की लिंक आपको डिस्कृप्शन में मिल जाएगी उससे आप जरूर जोड़ जाएगा ताकि आपको रेगूलर अपडेट मिलता वीडियो का साथ मैं आपको कुछ नोट्स की पीडियाप वगर्हा टेलीगराम और वाटसप ग्रूप पर मिलती रहें अलग-अलग कोचिंग के नोट्स और आपको बुक्स की पीडियाप वीवाँ पर मिलती रहेगी तो फेंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से जरूर कीजेगा अपना ध्यान रखिएगा और ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई कीजेगा ओके फेंस धेंक यू